स्लाम अलेकुम दोस्तों मेरा नाम अफ्रोजन सारी है मैं फर्मडी फर्स्ट इयर का इस्ट्वेंट हूँ और आज हम पढ़ेंगे बायो केमिस्ट्री का फर्स्ट लेशन ग्लाइकोलाइसिस विध ट्रेक तो हम आगे बढ़ते हैं ग्लाइकोलाइसिस ग्लाइकोलाइसिस यह दो लेटिन टम का बना बनता है ग्लाइको और लाइसिस ग्लाइको मेंस गुलकोज और लाइसिस मेंस ब्रेक दाउन ब्रेक डाउन अब गुलकोज और पाईरुवेट ब्रेक डाउन अब गुलकोज और पाईरुवेट ना यह हमारा टेकपाट कहां करता है कहां होता है यह होता है it take part in parts in it take parts in cytosol यह का होता है cytosol to activate the ATP एक मेरा फ्रेंड है उसका नाम है फात खान मैक पर मैं उसको जब बोलाता हूं तो उसको ऐसे बोलता हूं हाई फात खान मैक तो यह हमारा एंजाइम का नाम आ जाता है नेम आप दा एंजाइम्स हाई फात के से खान मेक नाम अब हम कहां करेंगे शुरू कहां होता है ग्लाइकुलाइस ग्लाइकुलाइस ठीक है अब यह चेंज होता है क्लुकोज शिक्स फास्पेट में उसके बाद चेंज होता है प्रूक्टोज शिक्स फास्पेट में उसके बाद प्रूक्टोज वन कामा शिक्स भाई फास्पेट में चेंज होता है यह चेंज होता है दो चीज़ों में यहां पर हो जाएगा डाई हैड्रोक्सी असीटोन इस थीरी कारवन कमपाउंड यहां पर आएगा आपका ग्रिसी अल्याइड थीरी फास्पेट after that it will change 1, 3 वाई फर फरस्पोगलिसरेड and after that 3 3 फास्फो ग्लीस रेट and after that 2 फास्फो ग्लीस रेट and इसके बाद आजाएगा आपका फास्फो इनोल पैरुबेट and the last step is हम लोगो क्या चाहिए पैरुबेट चाहिए so last step इतना करने के पाद last step कहा आएगा पैरुबेट बन जाएगा पैरुबेट में चेंज हो जाएगा यह हम लोगो कुछ चाहिए यह मिल गया and after that अब देखिए हमारे इंजाइम का नाम कैसे लिखते है इंजाइम हाए मतलब हाए फात खान में यह से हेक जो कैनेज आई से आई शो मिरेज एफ से फ्रुक्टो कैनेज यहाँ आएगा ए से अब यह दिवाइड करता है दो दो भाग में और यहाँ पे आ जाएगा दियाइड्रो जीनेज और यहाँ पे आ जाएगा आपका काइनेज kinase और यहाँ पर आ जाएगा आपका MC muted और यहाँ पर आ जाएगा आपका से इनोलेज यहाँ पर फिर आ जाएगा हमरा kinase इस生 इंजाईम है इंजाईम के नाम हम ऐहाँ से जान सकते हैं हाय फात खान मेक और यह सबसे इजी तरीका है अगर आपको किसे भी चीज की इसमें प्राब्लम होई हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर करना and thanks for watching this video and